जय माता दी दोस्तों। आज हम बात करेंगे Meen राशि वालों के लिए 13 सितंबर रविवार का दिन कैसा रहने वाला है। आइए शुरू करते हैं। हिंदी पंचांग के अनुसार अश्विन कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि और पुनर्वसु नक्षत्र। इस समय सूर्य सिंह राशि में है और वहीं चंद्रमा मिथुन राशि में सुबह दस बजकर छत्तीस मिनट तक रहने वाला है। उसके बाद कर्क राशि में गोचर करेंगे। ऐसे में आज का दिन आपका कैसा रहेगा, इसके बारे में हम जानेंगे। आज हम बात करेंगे आपकी फैमिली के लिए, दाम्पत्य जीवन के लिए, लव लाइफ के लिए, स्वास्थ्य के लिए, शिक्षा के लिए, बिजनेस और व्यापार के लिए, जॉब के लिए, फाइनेंशियल स्थिति के लिए। साथ ही बात करेंगे उपाय की और बात करेंगे शुभ समय और राहु काल के बारे में। राहु काल में किसी भी शुभ काम की शुरुआत नहीं करनी चाहिए क्योंकि वो काम आपके पूरे नहीं हो पाते हैं। सबसे पहले बात करें आपकी फैमिली के बारे में। आज का दिन आपकी फैमिली के लिए बहुत ही शुभ दिन कहा जा सकता है, बहुत ही सुखद दिन कहा जा सकता है, क्योंकि आज आपको भाई बहनों का सहयोग मिलने जा रहा है। साथ ही आपका मान सम्मान आपकी फैमिली में बढ़ने जा रहा है। बात करें आपके दाम्पत्य जीवन की, तो आज आपका दाम्पत्य जीवन बहुत ही बेहतर रहेगा। साथी का सहयोग और आपका अच्छा व्यवहार आप दोनों के बीच के रिलेशन को और मजबूत करने जा रहा है। वहीं संतान को लेकर भी आज का दिन बहुत ही बेहतर कहा जा सकता है। बात करें लव लाइफ की, तो आज आपकी लव लाइफ को लेकर सब कुछ ठीक ठाक देखने को मिल रहा है, किसी तरह की कोई परेशानी उत्पन्न नहीं होगी। बात करें आपके स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य को लेकर आज का दिन बेहतर रहने वाला है, लेकिन फिर भी आप इस समय अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। योगा, मेडिटेशन, प्राणायाम, एक्सरसाइज, इन चीजों को अपने जीवन में शामिल करें जिससे कि आप स्वस्थ रहें, फिट रहें। बात करें शिक्षा की, आज का दिन शिक्षा को लेकर बेहतर दिन कहा जा सकता है, लेकिन आप इस समय थोड़ा बहुत विचलित होने जा रहे हैं, जिसको कि आपको कंट्रोल करने की जरूरत है। इस समय आप अध्ययन अध्यापन पर विशेष रूप से जोर दें तो आपके लिए आज का दिन बेहतर हो सकता है। अच्छे परिणाम के लिए आप ज्यादा से ज्यादा मेहनत करें। बात करें बिजनेस और व्यापार की, तो आज के दिन आपको बिजनेस और व्यापार में बहुत ही अधिक फायदे देखने को मिलेंगे। आज आप किसी अनजान व्यक्ति पर भरोसा विश्वास ना करें। इस समय आप बिजनेस के लेन देन में बहुत ही लापरवाही कर सकते हैं, तो इसलिए आज थोड़ा सतर्क होकर समझदारी से काम करें, जिससे कि आपको बिजनेस और व्यापार में नुकसान ना हो। आज का दिन आपको लाभ प्राप्त होने जा रहा है। बिजनेस में आपको फायदे देखने को मिलेंगे, इसलिए बिजनेस और व्यापार को लेकर आज का दिन बेहतर कहा जा सकता है। बात करें आपकी जॉब की, इस समय आपकी जॉब को बेहतर संकेत मिलने जा रहे हैं। इस समय आपको जॉब से संबंधित परेशानियों से मुक्ति मिलने जा रही है। ये समय आपके लिए बहुत ही बेहतर कहा जा सकता है। इस समय जॉब से संबंधित परेशानियां दूर होंगी और नई जॉब मिलने की संभावना बनने जा रही है। इस समय आपको भरपूर मेहनत करने की जरूरत है, जिससे कि आपकी महत्वाकांक्षा पूरी हो सके, आपकी अभिलाषा पूरी हो सके। बात करें फाइनेंशियल स्थिति की, तो अब आपकी फाइनेंशियल स्थिति में अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी। आपकी फाइनेंशियल स्थिति अब बहुत ही बेहतर होगी। किसी पर भरोसा करके आप परेशान हो सकते हैं, तो इसलिए थोड़े सतर्क और सावधान रहें। तो आज के लिए आपका दिन बेहतर रहेगा और आपको फाइनेंशियल स्थिति में फायदे देखने को मिलेंगे। बात करें यदि उपाय की, तो आज आप भगवान सूर्य को जल अर्पित करें और साथ ही गायत्री मंत्र का जाप करें सुबह आठ बजे से पहले।
इससे आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी और साथ ही आपके जॉब से संबंधित परेशानियां भी दूर होंगी। बात करें यदि शुभ समय की, तो अभिजीत मुहूर्त जो कि ग्यारह बजकर बावन मिनट से शुरू होकर बारह बजकर इकतालीस मिनट तक रहने वाला है। वहीं आज के दिन रवि पुष्य योग बन रहा है जो कि शाम के चार बजकर चौंतीस मिनट से शुरू होकर पूरा दिन और रात रहने वाला है। वहीं सर्वार्थ सिद्धि योग भी चार बजकर चौंतीस मिनट से शुरू होकर पूरा दिन रहने वाला है, यानी कि चार बजकर चौंतीस मिनट के बाद का समय आपके लिए अत्यंत शुभ कहा जा सकता है। बात करें राहु काल की, राहु काल का समय शाम चार बजकर पचपन मिनट से शुरू होकर छह बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहने वाला है। इस समय किसी भी शुभ काम की शुरुआत आप ना करें, क्योंकि वो काम आपके पूरे नहीं हो पाते हैं। तो दोस्तों, जाना आपने 13 सितंबर रविवार का दिन Meen rashi वालों के लिए कैसा रहने वाला है।